Doctor Karamveer Singh, associate professor, BSR government arts college Alwar. प्यारे बच्चों, आज हम ऑनलाइन कक्षा में बीए पार्ट सेकंड का सेकंड पेपर का अध्ययन करेंगे, जिसका टॉपिक है भारतीय संघीय व्यवस्था की प्रकृति, nature of Indian federal system. भारतीय संघीय व्यवस्था <clears throat> को समझने के लिए अपन को इसकी पृष्ठभूमि को समझना अत्यंत आवश्यक है। संघीय व्यवस्था के अर्थ के संदर्भ में फेडरल सिस्टम का मीनिंग, संघवाद अंग्रेजी के फेडरलिज्म शब्द का हिंदी अनुवाद है और यह शब्द लैटिन भाषा के foedus, F O E D U S शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है संधि अथवा समझौता। जैसा कि विद्वान हैमिल्टन ने बताया या हैमिल्टन का कथन है कि संघवाद या संघात्मक शासन राज्यों का ऐसा समुदाय है जो नए राज्य का निर्माण करता है। मोंटेस्क्यू ने बताया, संघात्मक सरकार एक ऐसा समझौता है जिसके द्वारा बहुमत से एक जैसे राज्य एक बड़े राज्य के सदस्य बनने को तैयार हो जाएं। इन दोनों ही परिभाषाओं से जो गार्नर ने परिभाषा दी है या गार्नर ने अपने कथन में बताया है, उससे संघवाद और स्पष्ट होता है। जैसे मैं आपको गार्नर की परिभाषा के में बताऊं कि संघ एक ऐसी प्रणाली है जिसमें केंद्रीय तथा स्थानीय सरकारें एक ही प्रभुत्व शक्ति के अधीन होती हैं और ये सरकारें अपने अपने क्षेत्र में जिनको संविधान या संसद का कोई कानून निश्चित करता है सर्वोच्च होती हैं। तो बिल्कुल प्यारे विद्यार्थी, स्पष्ट हो गया होगा कि संघ एक ऐसी प्रणाली है जिसमें केंद्रीय तथा स्थानीय सरकार एक ही शक्ति के अधीन, एक ही प्रभुत्व शक्ति के अधीन होती हैं और अपने अपने क्षेत्र में संविधान के अनुसार कानून जो निश्चित करता है उसमें सर्वोच्च होती हैं। तो संघीय व्यवस्था दो प्रकार से अस्तित्व में आती है।
पहली व्यवस्था में संघों का निर्माण स्वतंत्र राज्यों द्वारा किया जाता है, जो सामान्य सुरक्षात्मक, राजनीतिक तथा आर्थिक उद्देश्यों को पारस्परिक सहयोग द्वारा प्राप्त करना चाहते हैं। ऐसी व्यवस्था आपको अमेरिका में देखने को मिलती है, या यूँ कह सकते हैं कि ऐसी व्यवस्था अमेरिका में है। और जो दूसरी व्यवस्था है, उसमें केंद्रीय सरकार द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की जाती है, जिससे एकात्मक व्यवस्था संघात्मक व्यवस्था में परिवर्तित हो जाती है। ऐसी व्यवस्था कहाँ मिलेगी या कहाँ है? तो डियर स्टूडेंट, ऐसी व्यवस्था कनाडा में देखी जा सकती है। अब भारतीय संघीय व्यवस्था की प्रकृति, nature of Indian federal system. भारतीय संघीय व्यवस्था विशिष्ट है। अब विशिष्टता क्यों है, सवाल ये उठेगा कि विशिष्ट किस प्रकार से है, तो इसमें अपन आगे अध्ययन करेंगे, आगे बताएँगे। फिर भी मैं आपको बताऊँ कि विशिष्ट इसलिए है भारतीय संघीय व्यवस्था कि इसमें कुछ संघात्मक शासन व्यवस्था के लक्षण भी हैं और कुछ एकात्मक शासन व्यवस्था के लक्षण भी हैं, जो आगे अपन इनका अध्ययन करेंगे। तो भारतीय संघीय व्यवस्था विशिष्ट है, यद्यपि संविधान द्वारा संघ राज्य की स्थापना की गई है, तथापि फेडरेशन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। संविधान के प्रथम अनुच्छेद में राज्यों का संघ, यूनियन ऑफ स्टेट शब्दावली प्रयोग में ली गई है, जिसका महत्व स्पष्ट करते हुए डॉक्टर अंबेडकर ने बताया था कि संविधान सभा में उन्होंने कहा था कि प्रारूप समिति द्वारा इस शब्दावली का प्रयोग यह स्पष्ट करने के लिए किया गया है कि यद्यपि भारत एक संघ राज्य है, लेकिन यह संघ राज्य किसी प्रकार के पारस्परिक समझौते का परिणाम नहीं है और न और संघ राज्य समझौते का परिणाम न होने के कारण किसी भी राज्य को संघ से अलग होने का अधिकार भी नहीं है। भारतीय संविधान व्यवस्था का इस अर्थ में विशिष्ट है कि इसमें कुछ लक्षण संघात्मक व्यवस्था के हैं और कुछ एकात्मकता के हैं। तो भारतीय संघीय व्यवस्था के बारे में विद्वानों ने विभिन्न मत प्रकट किए हैं। जैसे आपको उदाहरण के रूप में मैं बताऊँ कि एक विद्वान है कैसी केसी वेयर, इन्होंने इसे अर्ध संघात्मक माना है। मॉरिस जोन्स सहकारी सौदेबाजी कहते हैं। अशोक चंदा के अनुसार भारत विचार तथा कार्य प्रणाली से एकात्मक राज्य है।
सी सी पी भामरे इसे शीर्ष संघ, शीर्ष मतलब वर्टिकल संघ कहते हैं, और जो जैसी जोहरी हैं उसे समतल संघ, समतल हॉरिजेंटल की संज्ञा देते हैं। डॉक्टर कृष्णा पी मुखर्जी भारतीय संविधान असंघीय अथवा एकात्मक है ये कहते हैं। प्रोफेसर अलेक्जेंड्रोविच कहते हैं कि भारत निसंदेह एक संघ राज्य है जिसमें प्रभु सत्ता के लक्षण केंद्र राज्य में निहित हैं। और डॉक्टर अंबेडकर ने बताया, संविधान सभा में स्पष्ट किया था उन्होंने कि संघवाद का मुख्य गुण संविधान द्वारा केंद्र व राज्यों के बीच विधायी तथा कार्यपालिका शक्तियों के विभाजन में निहित होता है और हमारे संविधान में इस सिद्धांत को अपनाया गया है। तो डॉक्टर अंबेडकर इस विचारधारा के साथ शक्तिशाली केंद्र की स्थापना करना चाहते थे, अतः उन्होंने यह भी स्वीकार किया था कि संविधान को संघवाद के कठोर ढांचे में नहीं ढाला गया। भारतीय संघीय व्यवस्था जो कि 25 राज्य और सात जो केंद्र प्रशासित क्षेत्र को मिलाकर बनी है, कि वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए इसमें अंतर्निहित संघात्मक तथा एकात्मक लक्षणों का विश्लेषण करना भी आवश्यक है। आज मैं आपको भारतीय संविधान के सिर्फ संघात्मक लक्षणों के ही बारे में बताऊंगा। नेक्स्ट जो अपन स्वरूप बताएंगे तो उसमें एकात्मक लक्षणों के के बारे में अध्ययन करेंगे। तो भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षण के रूप में कहा जा सकता है या विभिन्न उसके संघात्मक लक्षण हैं, जैसे नंबर एक, लिखित व कठोर संविधान। अन्य संविधान, अन्य संघीय संविधानों की भांति भारतीय संविधान एक विस्तृत तथा लिखित संविधान है जिसमें संशोधन की विशिष्ट प्रक्रिया अपनाई जाती है। यह संशोधन प्रक्रिया भारतीय संविधान को कठोर संविधान की श्रेणी में ला देती है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया तथा सामान्य नियम निर्माण प्रक्रिया में भिन्नता है। संविधान के मूल रूप में आपको पता होगा कि 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद तथा 8 अनुसूचियां हैं। संघ व राज्य के संबंध में विस्तृत वर्णन के कारण संविधान का प्रलेख लंबा है। अन्य संघीय संविधानों में कुछ बातें अभी समय के लिए छोड़ दी गई हैं, चूंकि राज्य इकाइयों का पृथक कोई संविधान नहीं होता है, अतः उनके संबंध में भी व्यवस्था की गई है। संविधान में संघ राज्य की शक्तियों में परिवर्तन संघ सरकार या राज्य सरकार की स्वतंत्र इच्छा से नहीं, अपितु दोनों की सहमति से ही संभव होता है। दूसरा संघात्मक लक्षण है दोहरी शासन व्यवस्था, यानी कि ड्यूल पॉलिसी, केंद्र की भी और राज्य की भी। तो संघात्मक व्यवस्था में केंद्र व राज्य के रूप में दोहरी शासन व्यवस्था होती है, जिसमें दोनों सरकारों की शक्ति व अधिकार क्षेत्र संविधान द्वारा निर्धारित होते हैं।
वे अपने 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 अधिकार संविधान से प्राप्त करते हैं तथा एक दूसरे के क्षेत्र में हस्तक्षेप भी नहीं करते हैं। और एकात्मक सरकारों में प्रांतीय क्षेत्रीय शासन व्यवस्थाएँ अपने अधिकार केंद्र सरकार से प्राप्त करती हैं और उनके स्वेच्छा के अनुसार शक्ति प्राप्त करती हैं। इस भावना तथा कसौटी के अनुरूप भारत में संघीय व्यवस्था है। तीसरा संघात्मक व्यवस्था का लक्षण कहा जा सकता है कि संघ राज्यों में शक्तियों का विभाजन, कि किस प्रकार से शक्ति इनमें विभाजित की गई है। संघीय व्यवस्था की भावना के अनुकूल भारतीय संविधान द्वारा भी संघ व राज्य इकाइयों के मध्य शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है। प्रारंभ में संघ, संघीय सूची में सत्तानवे, राज्य सूची में छियासठ और तीसरी जो है समवर्ती सूची, इसमें सैंतालीस विषय रखे गए थे। पर वर्तमान में संविधान की सातवीं अनुसूची द्वारा संघ तथा राज्य विधायिकाओं के कार्य क्षेत्र को परिभाषित किया गया और संघीय सूची के प्रमुख विषय में जो संपूर्ण देश को प्रभावित करते हैं, इन पर कानून बने का अधिकार एकमात्र संसद को ही है। ये विषय कौन से हैं? जैसे मैं आपको बताऊँ, सुरक्षा का, विदेशी मामले, युद्ध व शांति, डाक तार, रेलवे, मुद्रा, बीमा, बैंक, अखिल भारतीय सेवाएँ, सर्वोच्च न्यायालय, सीमा शुल्क इत्यादि। ये एक प्रकार से इन पर अधिकार संसद का ही होता है। और राज्य विधानमंडलों के क्षेत्राधिकार के प्रमुख विषय हैं स्थानीय स्वशासन, पुलिस, जेल, न्याय, सार्वजनिक स्वास्थ्य इत्यादि। समवर्ती सूची के विषयों में संघ व राज्य दोनों की विधायकों कानून बने का अधिकार होता है। जो बिल्कुल स्पष्ट हो गया होगा, जो आपकी तीन सूची हैं, संघीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो संघीय सूची के को जो कुछ अधिकार हैं वो संसद को मिले हैं और राज्य सूची के जो कुछ विषय हैं जैसे पुलिस का, जेल का, न्याय का, सार्वजनिक, ये स्थान को मिले हुए हैं। और समवर्ती सूची के विषयों पर संघ एवं राज्य दोनों को विधायक कानून बने का अधिकार होता है। प्रमुख समवर्ती विषयों में शामिल है जैसे विवाह, तलाक, सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक व आर्थिक नियोजन, श्रमिक समस्याएँ इत्यादि। तो वस्तुतः राष्ट्रीय महत्व के विषयों का दायित्व संसद को सौंपा गया है, स्थानीय विषय राज्य सरकारों की ज़िम्मेदारी होती है, अवशिष्ट शक्तियाँ संसद के पास होती हैं। जैसा कि अंबेडकर ने कहा है कि संघवाद का मुख्य गुण संविधान द्वारा केंद्र व राज्यों के बीच विधायी और कार्यपालिका शक्तियों के विभाजन में निहित होता है। हमारे संविधान में इस सिद्धांत को अपनाया गया है, यानी कि संघ और राज्य में शक्तियों का विभाजन किया गया है, संघ राज्यों में हस्तक्षेप नहीं करता है। नेक्स्ट संघात्मक लक्षण है संविधान की सर्वोच्चता। भारतीय संसद तथा राज्य के विधानमंडल अपनी शक्तियाँ संविधान से प्राप्त करते हैं, क्योंकि संविधान देश ही संविधान ही देश का सर्वोच्च कानून होता है। संविधान के प्रावधानों के विरुद्ध किसी भी प्रकार के कानून का निर्माण संसद या राज्य विधानमंडल द्वारा संभव नहीं है। संसद व विधानमंडल एक दूसरे के अधिकार क्षेत्र में अतिक्रमण नहीं करते हैं और यदि ऐसा करते हैं तो न्यायपालिका द्वारा ऐसे कानूनों को अवैध या रद्द भी कर दिया जाता है। राष्ट्रपति सहित सभी प्रमुख भारतीय पदाधिकारी संविधान के अनुसार कार्य करने की शपथ लेते हैं। इन व्यवस्थाओं में संविधान की सर्वोच्चता स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। नेक्स्ट संघात्मकता का लक्षण आपका कह सकते हैं कि स्वतंत्र न्यायपालिका। हमारे यहाँ यानी कि भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की व्यवस्था संविधान के रक्षक रूप में की गई है। न्यायपालिका द्वारा नागरिक अधिकारों की रक्षा की जाती है। कार्यपालिका विधायी निरंकुशता पर अंकुश लगाया जाता है। न्यायपालिका केंद्र और राज्य संबंधों में संतुलन स्थापित करती है तथा दोनों के मध्य विवादों का निपटारा भी करती है। संविधान द्वारा एक सर्वोच्च न्यायालय तथा राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, जैसा कि आपको सभी को पता है, जो संसद तथा राज्य विधायी के द्वारा संविधान विरुद्ध पारित कानून को असंवैधानिक घोषित कर सकती है, कर सकते हैं सर्वोच्च या उच्च न्यायालय। संविधान के प्रावधानों के विपरीत किसी भी कार्यपालिका आदेश को भी न्यायपालिका द्वारा अवैध घोषित किया जा सकता है। नेक्स्ट संघात्मक लक्षण कह सकते हैं कि संविधान की संशोधन एक प्रक्रिया होती है, उसके तहत ही संविधान संशोधन किया जा सकता है। उच्च सदन की व्यवस्था की, की भी व्यवस्था की गई है कि भारतीय संसद द्विसदनात्मक है, जिसमें उच्च सदन राज्यों का सदन होता है, यानी उसके द्वारा राज्यों का प्रतिनिधित्व किया जाता है। पर प्रतिनिधित्व की विशेषता यह है कि यह राज्यों की समानता के सिद्धांतों पर आधारित न होकर जनसंख्या के आधार पर होता है। ये है भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षण। नेक्स्ट अपन भारतीय संविधान के एकात्मक लक्षणों के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।